Hello friends, मैं हूं केपी सिंह, आप देख रहे हैं मेरा चैनल पढ़ोगे तो बढ़ोगे। अगर आप सीखना चाहते हैं रोज़ कुछ नया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले। तो मैं लाया हूं आपके लिए class twelfth exercise three B का Part 9, जिसमें हम लोग शुरू करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 23 के बी पार्ट से। क्वेश्चन नंबर 23 का पार्ट नंबर ए हम लोगों ने पिछली वीडियो में पढ़ लिया था, आज हम लोग बी पार्ट पढ़ेंगे। उससे पहले आपको एक जानकारी दे देते हैं कि class12 का न्यू बैच शाम को 7 बजे स्टार्ट हो चुका है, सभी लोग ज्वाइन कर लें शाम को 7 बजे, जिसमें आपको पूरा सिलेबस ncert dr Harswaroop Sharma दोनों बुकें कंप्लीट कराई जाएंगी विद आंसर और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के साथ में। तो फटाफट से ज्वाइन कर लें। और अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर 72 75 27 77 95 पर अपना नाम और क्लास लिखकर भेज दें, जिससे आपको ग्रुप पर ऐड कर दिया जाए। वहाँ पर आपको notes chapter wise chapter provide होते रहेंगे। तो चलिए बढ़ देते हैं, बढ़ जाते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए आव्यूह ए दे रखा है, क्वेश्चन नंबर है 23 का पार्ट बी। आव्यूह ए दे रखा है 1 0 1 1। आव्यूह बी दे रखा है 2 0 1 1। आव्यूह सी दे रखा है माइनस एक दो तीन एक। अब हमसे कह रहा है कि ज्ञात करिए ए ब्रैकेट में बी प्लस सी बराबर A B plus A C. तो यहाँ से हम लोग उठाते हैं एल एच एस। आव्यूह ए का मान है 1 0 1 1। आव्यूह बी का मान है 2 0 1 1। आव्यूह सी का मान है माइनस एक दो तीन एक।
एक जीरो एक एक, और इन दो आव्यूहों को जब हम जोड़ेंगे तो दो में माइनस एक जोड़ेंगे तो तो हो जाएगा एक, जीरो में दो जोड़ेंगे तो हो जाएगा दो, एक में तीन जोड़ेंगे हो जाएगा चार, एक में एक जोड़ेंगे तो हो जाएगा दो। अब इन दोनों आव्यूह की हम क्या कर लेंगे, गुणा कर लेंगे। पहली पंक्ति को उठाकर पहले स्तंभ में डाल देंगे, एक इक्कम एक, और जीरो की चार से गुणा हुई जीरो अर्थात एक आ जाएगा। फिर पहली पंक्ति को दूसरे स्तंभ में डालेंगे, एक दूना दो। अब देखिए दूसरी पंक्ति को पहले स्तंभ में डालेंगे, एक इक्कम एक, एक चक्कू चार, चार एक पाँच, और दूसरी पंक्ति को दूसरे स्तंभ में डालेंगे तो एक दूना दो, एक दूना दो, चार आ जाएगा। तो ये आ गया हमारा एल एच एस। अब हम लोग फटाफट देख लेते हैं कि हमारे आर एच एस में क्या ऐसा ही आ रहा है या कुछ चेंज हो रहा है। तो हम देखेंगे टेकिंग आर एच एस, आव्यूह ए उठाएंगे, एक जीरो एक एक, आव्यूह बी उठाएंगे दो जीरो एक एक प्लस सी, सी ए नहीं है यहाँ पर, ए सी है। यहाँ पर क्या दिया गया है, ए सी है, ठीक है। तो आव्यूह ए लिखेंगे वन वन जीरो वन और सी लिख देंगे माइनस एक दो तीन एक। अब देखिए पहले दो आव्यूह की हम क्या कर लेंगे, गुणा कर लेंगे, बीच में प्लस लगाया, फिर दूसरे दो आव्यूह की गुणा कर लेंगे। तो पहला आव्यूह उठाया हमने, पहली पंक्ति को पहले स्तंभ में डाल देंगे एक दूना दो, फिर पहली पंक्ति को पहले स्तंभ में डाल देंगे तो जीरो आ जाएगा।
अब देखिए दूसरी पंक्ति को पहले स्तंभ में डालेंगे, एक दूना दो, एक ही कम एक, दो एक तीन। इस पंक्ति को इस स्तंभ में डाल देंगे, एक जीरो और एक ही कम एक। अब देखिए दो आव्यूह की हम शुरुआत के दो आव्यूह की गुणा कर चुके हैं, अब हम आखिरी के दो आव्यूह की गुणा करेंगे। तो पहली पंक्ति को पहले स्तंभ में डाल देंगे तो माइनस एक आ जाएगा। अब इसी पंक्ति को दूसरे स्तंभ में डालेंगे, तो एक दूना दो, जीरो की एक से गुणा हुई जीरो, यानी दो आ गया। अब आप देखिए दूसरी पंक्ति को उठाकर पहले स्तंभ में डालेंगे तो माइनस एक तीन अर्थात दो आ जाएगा, माइनस एक और तीन दो आ जाएगा। फिर दूसरी पंक्ति को उठाकर दूसरे स्तंभ में डाल देंगे, एक दूना दो, एक इक्कम एक, दो एक तीन, तो यहाँ पर तीन आ जाएगा। तो एक दो पाँच चार। तो इस तरीके से हम लोग इसको लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर मेरा बताया हुआ आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार से आपको वीडियो मिलती रहे। चल लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस पर। क्वेश्चन नंबर चौबीस में क्या कह रहा है कि आव्यूह ए दे रखा है जिसमें लिखा हुआ एक माइनस एक माइनस एक और एक, और हमको सिद्ध करना है ए क्यूब बराबर फोर ए, ये हमको प्रूव करना है। तो सबसे पहले हम ए क्यूब निकालेंगे। तो ए क्यूब निकालने के लिए आपके पास ए स्क्वायर होना चाहिए। तो ए स्क्वायर का मतलब है ए गुणे ए, एक माइनस एक माइनस एक और एक।
एक माइनस एक माइनस एक और एक। देखिए पहली पंक्ति को उठाएंगे, पहले स्तंभ में डाल देंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, एक इक्कम एक और एक इक्कम एक दो हो जाएगा। फिर पहली पंक्ति को दूसरे स्तंभ में डाल देंगे तो माइनस एक माइनस एक माइनस दो हो जाएगा। अब दूसरी पंक्ति को उठाएंगे, पहले स्तंभ में डाल देंगे, माइनस एक माइनस एक और माइनस दो आ जाएगा। दूसरी पंक्ति को दूसरे स्तंभ में डाल देंगे तो एक दो, ठीक है, तो ये ए स्क्वायर आ गया। अब देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ से अगर हम दो कॉमन ले लें तो एक माइनस एक और माइनस एक एक आ जाएगा। अब हम निकालने जा रहे हैं ए क्यूब। ए क्यूब मतलब होता है ए स्क्वायर इंटू ए। तो यहाँ पर हम लोग क्या कर लेते हैं, ए स्क्वायर लिख देते हैं दो एक माइनस एक माइनस एक और एक, और ए का मान भी यही है एक माइनस एक माइनस एक और एक। देखिए अभी हम लोगों ने सेम टू सेम इनकी गुणा करी थी, ये देखिए बिल्कुल सेम दो आव्यूह हैं और ये ऐसे ही सेम आव्यूह यहाँ पर भी लिखे हुए हैं, ये देखिए। तो जो ऊपर गुणनफल आया था वही गुणनफल यहाँ आ जाएगा, अर्थात दो तो ये लिखा हुआ है, ये लिख दिया, और इन दोनों का गुणनफल यहाँ पर क्या आया था, ये आया था, तो ये हमको और लिख देना है। तो दो गुणे दो और आव्यूह में लिख देंगे एक माइनस एक माइनस एक और एक। दो की दो से गुणा हो गई चार, और ये जो आव्यूह यहाँ बना हुआ है, ये वाला आव्यूह जो बना हुआ है, इसी को हम क्या बोलते हैं, आव्यूह ए, यानी फोर ए आ गया। तो यही हमें सिद्ध करना था, लिख देंगे अतः ए क्यूब बराबर फोर ए। तो इस तरीके से हम लोग इस प्रश्न को लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 25 पर।
क्वेश्चन नंबर 25 में आव्यूह ए दे रखा है एक माइनस एक दो तीन, तो हमको सिद्ध करना है A square minus four A plus five five बराबर जीरो। तो हम क्या करेंगे, सारे मान निकाल लेते हैं। तो ए स्क्वायर निकाल लेते हैं। ए स्क्वायर का मतलब है ए इंटू ए, एक माइनस एक दो तीन, एक माइनस एक दो तीन। पहली पंक्ति को पहले स्तंभ में डाल दीजिए, एक इक्कम एक और माइनस दो तो कितना आ जाएगा, माइनस का एक। फिर पहली पंक्ति को ही पहले स्तंभ में डाल दीजिए तो एक इक्कम माइनस एक और तीन एकम माइनस तीन तो कितना आ जाएगा, माइनस का चार। दूसरी पंक्ति को पहले स्तंभ में डालेंगे तो दो एक कम दो, तीन दूनी छः, छः दो आठ हो जाएगा। यहाँ दूसरी पंक्ति को दूसरे स्तंभ में डाल देंगे तो माइनस दो और तीन तिया नौ, ये सात आ जाएगा। तो ये हमारा आ गया ए स्क्वायर का मान। अब हमको क्या चाहिए, हमको फोर ए चाहिए। एक माइनस एक दो तीन, तो चार माइनस चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह। गुणा तो आप कर ही लेते हैं, आपको सिखा चुके हैं हम। और फाइव आई का मान भी हम लोग जानते हैं, ये फोर ए का मान आ गया, फाइव आई का मान फाइव वन जीरो जीरो वन, तो क्या बन जाएगा पाँच जीरो जीरो पाँच। यहाँ पर जो हमको प्रूव करना है इसका हम एल एच एस उठाएंगे और वैल्यू पुट कर देंगे। तो सबसे पहले माइनस एक माइनस चार आठ सात, ये ए स्क्वायर का मान पुट कर दिया। माइनस का फोर ए, फोर ए का मान ये लिखा हुआ है, ये रख देंगे।
चार माइनस चार आठ बारह plus five I, five I का मान ये है, ये उठा के रख देंगे पाँच जीरो जीरो पाँच। अब देखिए इस आव्यूह के तत्वों को और इस आव्यूह के तत्वों को घटाएंगे तो माइनस एक माइनस चार माइनस पाँच माइनस चार प्लस चार जीरो, आठ में से आठ गए जीरो, सात में से बारह गए माइनस का पाँच प्लस पाँच जीरो जीरो पाँच, तो जीरो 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 जीरो, तो आंसर आ गया हमारा जीरो। क्योंकि ये शून्य आव्यूह है, शून्य आव्यूह में सभी तत्व शून्य होते हैं जिसको हम लोग शून्य भी लिख सकते हैं। तो इस तरीके से हम लोग क्वेश्चन नंबर पच्चीस लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस की तरफ। जैसा क्वेश्चन हम लोगों ने अभी पच्चीस लगाया था, बिल्कुल उसी की तरीके से क्वेश्चन नंबर छब्बीस लगेगा। तो सबसे पहले आव्यूह ए दे रखा है दो दो एक जीरो एक माइनस एक एक तीन जीरो, यह आव्यूह ए दे रखा है। तो A square minus five A plus six I का मान हमको बताना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से ए स्क्वायर फाइव ए और सिक्स आई के मान निकाल लेंगे और उनको उठा के यहाँ रख देंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ए स्क्वायर की। ए स्क्वायर का मतलब है ए इंटू ए, दो जीरो एक दो एक तीन एक माइनस एक जीरो। फिर से ए से गुणा करेंगे तो दो जीरो एक दो एक तीन एक माइनस एक जीरो, ये दो आव्यूह हैं। पहली पंक्ति को उठाएंगे, पहले स्तंभ में लगा देंगे।
तो हमारा तत्व बन जाएगा दो दूनी चार, जीरो एक एकम एक, चार एक पाँच। फिर इस पंक्ति को उठाएंगे, इस स्तंभ से लगा देंगे जीरो जीरो माइनस एक। फिर इस पंक्ति को उठाकर इस स्तंभ में लगा देंगे दो जीरो जीरो। दूसरी पंक्ति को पहले स्तंभ में लगा देंगे। पहले इसको साफ कर देते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए। दूसरी पंक्ति को पहले स्तंभ में डालेंगे तो दो दूनी चार, एक दूना दो, तीन एकम तीन, तो चार दो छः, छः तीन नौ। तो अभी हमको मिल गया नौ। अब देखिए इसी पंक्ति को इस स्तंभ में डालेंगे, जीरो एक माइनस तीन यानी माइनस दो। इसी पंक्ति को इस स्तंभ में डालेंगे, दो एक कम दो, एक तिया तीन, तो दो और तीन पाँच। अब देखिए तीसरी पंक्ति को पहले स्तंभ में डाल देंगे, दो माइनस दो जीरो, ये तो जीरो बन गया। अब इसी पंक्ति को इस स्तंभ में डालेंगे, जीरो माइनस एक जीरो, तो माइनस एक आ गया। और अब तीसरी पंक्ति को तीसरे स्तंभ में डालेंगे तो एक माइनस तीन, तो माइनस दो आ जाएगा। ये हम लोगों ने ए स्क्वायर का मान निकाल लिया। अब हम फाइव ए निकाल लेते हैं, अर्थात फाइव इंटू ए का मान है दो जीरो एक दो एक तीन एक माइनस एक जीरो। पाँच दूनी दस, जीरो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, जीरो। तो ये फाइव ए का मान आ गया। अब निकाल लेना है six I, one zero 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 one zero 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 one.
अच्छा सिक्स के अंदर गुणा करानी है तो six zero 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 six zero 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 six. अब जो हमको प्रूव करना है उसमें हम क्या करेंगे, सारी वैल्यू पुट कर देंगे। देन प्रूव दैट, क्या प्रूव करना है, A square minus five A plus six I बराबर जीरो। एल एच एस उठाकर सारी वैल्यू पुट कर दीजिए। सबसे पहले बात हो रही है ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर का मान ये रहा। फिर बात करते हैं फाइव आई की, तो फाइव सॉरी फाइव ए की, तो फाइव ए ये रहा। दस जीरो पाँच, दस पाँच पंद्रह, पाँच माइनस पाँच जीरो, और फिर प्लस का सिक्स आई, तो सिक्स आई ये रहा। छः जीरो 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 छः जीरो और जीरो जीरो छः। अब देखिए इन दोनों आव्यूह को हल कर लेते हैं। तो पाँच में से दस गए, माइनस का पाँच। देखिए यहाँ पर हमको जीरो प्रूव नहीं करना है, इसका मान निकालना है, प्रूव नहीं करना है, इसका मान चाहिए। ठीक है, तो ये हटा देते हैं। यहाँ पर हमको इसका मान चाहिए, जीरो नहीं दिया गया है, इसका हमको मान चाहिए। ठीक है, तो पाँच में से दस गया, माइनस का पाँच, माइनस के एक में से जीरो गया, माइनस का एक, दो में से पाँच गया, माइनस का तीन, नौ में से दस गया, माइनस का एक, माइनस का दो, माइनस का पाँच, माइनस का सात, पाँच में से पंद्रह गया, माइनस का दस, जीरो में से पाँच गया, माइनस का पाँच, माइनस का एक, प्लस का पाँच, चार, माइनस का दो और जीरो, माइनस का दो।
प्लस छः जीरो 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 छः जीरो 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 छः। अब दोनों को ऐड कर लेना है, तो ऐड कर लेते हैं भैया फटाफट। माइनस छः प्लस का छः, माइनस का पाँच प्लस का छः एक, माइनस का एक जीरो तो माइनस का तीन और माइनस का एक, और यहाँ पर हो जाएगा माइनस का एक और ये हो जाएगा माइनस का दस, माइनस का पाँच, चार और चार। तो हमारे पास ये आंसर आ गया है। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर मेरा बताया हुआ आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे व्लॉग चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो उसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से जाकर आप इसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching.